केयर इंडिया की टीम ने किया रंगरा पीएचसी का निरीक्षण। रंगरा पीएचसी में चल रहे कायाकल्प योजना का निरीक्षण बुधवार को केयर इंडिया की जिला टीम ने किया है। इस क्रम में लेबर रूम, शल्य कक्ष, दवा भंडार कक्ष, दवा वितरण कक्ष, फैमिली प्लानिंग कक्ष आदि का निरीक्षण टीम के सदस्यों ने किया। टीम के सदस्यों ने निरीक्षण के बाद पत्रकारों के बीच पूरी व्यवस्था को संतोषजनक कहा है। मौके पर रंगरा के प्रभारी चिकित्सा पदाधिकारी डॉक्टर रंजन कुमार, चिकित्सा पदाधिकारी doctor Pinkesh, doctor Harikesh Kumar, doctor Manoranjan Kumar, doctor Prabhat Kumar, स्वास्थ्य प्रबंधक श्वेता कुमारी, धर्मेंद्र कुमार, रंजीत कुमार आदि अन्य कर्मियों की भी उपस्थिति देखी गई। जमीन विवाद में मारपीट, एक युवक हुआ घायल। रंगरा सहायक थाना क्षेत्र के मुरली गांव में हुई मारपीट में एक युवक के जख्मी हो जाने की सूचना है। जख्मी युवक मुरली गांव का निवासी राजीव रंजन है। राजीव का इलाज रंगरा पीएचसी में करवाया गया है। राजीव रंजन ने बताया कि पड़ोसियों का उसके साथ जमीन विवाद चल रहा है, इसी कारण पड़ोसियों ने उसके साथ मारपीट कर उसे गंभीर रूप से घायल कर दिया है। राजीव ने पड़ोस के कई सदस्यों को नामजद करते हुए रंगरा ओपी थाने में प्राथमिकी दर्ज कराई है। रंगरा थानाध्यक्ष महताब खान ने कहा कि पुलिस मामले की छानबीन में जुट गई है। रंगरा आधार केंद्र पर नहीं हो रहा है सोशल डिस्टेंसिंग और कोरोना गाइडलाइन का पालन, बीडीओ ने कहा होगी कार्रवाई। रंगरा प्रखंड मुख्यालय स्थित आधार पंजीयन केंद्र पर सोशल डिस्टेंसिंग और कोरोना गाइडलाइन की धज्जियां उड़ रही है। आधार केंद्र पर आए दिन लोगों की अत्यधिक भीड़ उमड़ जाती है और भीड़ में ना किसी के पास मास्क होता है और ना ही कोई सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करता है। रंगरा के प्रखंड विकास पदाधिकारी वीरेंद्र कुमार ने कहा कि आधार केंद्र पर हर हालत कोरोना गाइडलाइन का पालन करवाया जाएगा। इसके लिए कर्मियों को सख्त निर्देश दिया जाएगा। डकैती मामले में फरार चल रहे अभियुक्त को पुलिस ने किया गिरफ्तार। रंगरा और खड़ीक पुलिस ने संयुक्त रूप से कार्रवाई कर भीमदास टोला निवासी विजय कुमार मंडल को गिरफ्तार कर लिया है। जानकारी देते हुए रंगरा थानाध्यक्ष महताब खान ने बताया कि विजय मंडल खरीक थाने के एक डकैती मामले में आरोपी है। गिरफ्तार आरोपी को पूछताछ के बाद न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है। छापेमारी अभियान में रंगरा पुलिस ने फरार वारंटी को किया गिरफ्तार। रंगरा पुलिस ने छापेमारी अभियान चलाकर जहांगीरपुर वैसी गांव से फरार वारंटी मोहम्मद रज्जाक को गिरफ्तार कर लिया है। थानाध्यक्ष महताब खान ने बताया कि गिरफ्तार मोहम्मद रज्जाक को न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है। श्री खान ने कहा कि गिरफ्तार वारंटी घटना के बाद से ही फरार चल रहा था। पुलिस ने गुप्त सूचना के आधार पर उक्त वारंटी को गिरफ्तार किया है।